नमस्ते दोस्तों स्वागत है आप सबका फिलो मस्किशिन अन्ट्रावल में आज मैं आप सबके साथ हार्वेस्टिंग शेयर करी हूँ यह थोड़े बहुत बीन्स हुए हैं तो पहले भी हुए थे लेकिन वो मैं आपको दिखा नहीं पाई क्योंकि सारे बीन्स जो है अचान तो अब यह सेकेंड टाइम हुआ है तो यहां पर यह देखिए कुछ बीन्स लगे हैं तो जिने मैं अभी तोड़ लूँगी बीन्स नहीं है यह बरबटी है स्नेक बीन्स बोलते हैं इसको इंग्लिश में जो लंबे-लंबे होते हैं यह देखिए यह आधा जो है कोवे ने करूँगी अब मैं इनको हर्वेस्ट कर लूँगी और भी है बीश-वीश में कुछ-कुछ छोटे हैं तो वो थोड़े और लंबे और थोड़े मोटे हो जाएं सही रहेगा यह देखिए यह पियाज जो है यह पियाज लगाया है यह एक्चुलि क्या हुआ कि मैं अपने मा अब आप देख सकते हैं कि वो काफी लंबे हो गया है उसके जो हरीपतियां है और यह देखिए भिंडी भी हुआ है भिंडी की साइज भी बहुत छोटी है तो यह देखिए अब हम हर्वेस्ट कर लेंगे बहुत ही कम है लेकिन हमारा जो घर है यह दो लोगों का घर है और बेटी तो भी छोटी है तो हम तीन लोग हैं जिसमें से एक मेंबर बहुत छोटा है तो हम दोनों के लिए काफी है यह देखिए मैं हार्वेस्ट कर ले रही हूं आप देख सकते कि इतना लंबा है यह इतना लंबा है कि उसी पर एक और क्रीपर जो है चड़ गया जिसे मैं देखिए दूसरे रस्ती पर मैं लगा रही हूं देखिए मैंने हार्वेस्ट कर लिया है सबस्ट्ड कर लगाब सबस्ट्ड कर लिए मैं आप ह। सब्सक्राइब कर दो तो यह दिखी इतने सारे बींस मैने हर्वेस्ट कर ले हैं अब बारी आती है भिंडी की तो अब भिंडी को हर्वेस्ट कर लेंगे स्ब्सक्राइब से अब थोड़ा सा ग्रीन अनियन को कट कर लेंगे सोच रही हूँ कुछ चाइनीज डिश प्रपेर करूँ तो यह देखे मैंने थोड़ा सा हरे प्याज ले लिया है I hope यह बहुत तेस्टी होगा क्योंकि घर का है नो केमिकल सिर्फ गोबर खाद वर्मी कमपोस्ट यही यूज किया है मैंने और मेरे पास कोई खाद भी नहीं है तो देखते हैं टेस्ट कैसा है तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगी तो लाइक शेर और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल में नए है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी और बेल आइकन को प्रस करना ना भूले जिससे कि आपको मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचेंगी तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले व्लॉग में एक नई वीडियो के साथ तो देन बाई एंट टेक केर थांक यू फो वाचिंग